हेलो फ्रेंड, फिर से आपका स्वागत है एक नया वीडियो में। तो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा फ्रेंड कि आप अपने instagram एप्लीकेशन को lock kaise कर सकते हैं, instagram एप्लीकेशन में आप lock किस तरीका से लगा सकते हैं। अगर फ्रेंड आप अपने instagram एप्लीकेशन में lock लगाना चाहते हैं तो फिर इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि फ्रेंड बहुत बार ऐसा होता है कि अगर आप अपना फ़ोन को कहीं घर पर भूल गए हैं तो फ्रेंड होता क्या है कि आपका फैमिली मेम्बर आपका instagram को ओपन करके यूज करता है कि आप क्या क्या instagram पर करते हैं, किससे चैट करते हैं, सब कुछ वो देख लेता है। और फ्रेंड बहुत बार ऐसा होता है कि आपका कोई फ्रेंड फ़ोन लेता है और झट से वो आपका instagram एप्लीकेशन खोल देता है अगर आप में lock नहीं लगा हुआ रहता है तो। तो फ्रेंड अगर आप भी अपने instagram एप्लीकेशन पे lock लगाना चाहते हैं तो फिर इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। बहुत ही आसानी से बताऊंगा कि आप अपने instagram एप्लीकेशन में किस तरीका से lock लगा सकते हैं, वो भी बिना कोई एप्लीकेशन का, ना कोई एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना होगा ना कुछ करना होगा। बस फ्रेंड आपको एक सेटिंग करना है, बस आपका instagram एप्लीकेशन में lock लग जाएगा। तो फ्रेंड मेरा नाम है अमन और आप देख रहे हैं हमारा Youtube channel. तो फ्रेंड अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड हम आ चुके हैं सबसे पहले अपना फोन पे, जो कि देख सकते हो आप। तो फ्रेंड अपने instagram एप्लीकेशन में lock लगाने के लिए आपको करना क्या, सबसे पहले फ्रेंड मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ अपना instagram, जिसमें कि कोई भी lock नहीं लगा हुआ है। अभी मैं इसमें अभी lock लगा के आपको बताने वाला हूँ। तो सिंपल सा जैसे मैंने instagram देखो खोला, यहाँ पे झट से ओपन हो गया। अभी मैं इसमें lock लगा के आपको बताऊंगा कि किस तरह का से lock लगाया जाता है। तो फ्रेंड आपको अब करना क्या है अपने instagram पे lock लगाने के लिए, सबसे पहले फ्रेंड आपको अपने फ़ोन में चले जाना है सेटिंग एप्लीकेशन में, जो कि हर एक फ़ोन में होता है। आपको सिंपल सा यहाँ पे सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है, सेटिंग एप्लीकेशन में जाके। और उसके बाद फ्रेंड अब आपको करना क्या है, यहाँ पे थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन कीजिएगा। जैसे नीचे स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो यहाँ पे आप, आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा ऐप्स, देख सकते हो यहाँ पे ऐप्स लिखा हुआ है। सिंपल सा इसको क्लिक करना है और यहाँ से इसको ओपन करना है और उसके बाद आपके सामने एक ऐसा पेज ओपन होगा। अब फ्रेंड आपको यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे देख सकते हो सबसे नीचे लिखा हुआ है ऐप lock, आपको यहाँ पे क्लिक करनी है। जैसे ऐप lock के ऊपर क्लिक कीजिएगा तो आपके फ़ोन में जो भी lock लगाए होंगे कभी, वो lock यहाँ पे एक बार वेरीफाई के लिए मांगेगा। आपको जो भी lock होगा आपका वो एक बार यहाँ पे सेट करना है। तो पहले मैंने यहाँ पे पहले से ऑलरेडी सेट करके रखा हुआ, इसलिए यहाँ पे मेरा lock यहाँ पे नहीं लिया। आपका अगर पहली बार होगा तो आपको यहाँ मांगेगा आपका lock का वेरीफाई, आपको lock को वेरीफाई करना है। उसके बाद फ्रेंड अब आपको करना क्या है, यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे मैंने बहुत सारे एप्लीकेशन में lock लगा के रखा हुआ है, जैसे कि यूट्यूब, टेलीग्राम, गैलरी में। अब फ्रेंड मैं चाहता हूँ instagram में लगाने के लिए, तो instagram में लगाने के लिए यहाँ पे आपको ढूंढ लेना है instagram, जैसे कि देख सकते हो यहाँ पे instagram, और इसको यहाँ से ऑन कर देना है। तो फ्रेंड जैसे इसको ऑन कीजिएगा तो आपके instagram par lock लग जाएगा। फ्रेंड मैं आपको यहाँ पे सिंपल सा अपना instagram को अब ओपन करके दिखाता हूँ कि हमारे instagram par lock लगा या नहीं। तो सिंपल सा मैं इसको ओपन करता हूँ तो देख सकते हो हमारे instagram पे lock लग चुका है। तो मैंने जैसे वेरीफाई किया ओपन भी हो गया। तो फ्रेंड इस तरीका से आप अपने instagram par lock को लगा सकते हैं। अगर फ्रेंड आपके फ़ोन में ये सेटिंग नहीं मिल रहा है तो अब आपको करना क्या है, फिर से आपको सेटिंग में जाना है और यहाँ पे देख सकते हो ऊपर में सबसे ऊपर में लिखा हुआ है सर्च बार जो दिया हुआ है, इसके ऊपर क्लिक करना है।
और फ्रेंड आपको यहीं पे सर्च करना है ऐप लॉक। ऐप लॉक जैसे सर्च कीजिएगा तो आपके फ़ोन में अगर ऐप लॉक होगा तो यहाँ पे आ जाएगा, जो कि देख सकते हो सबसे फर्स्ट में लिखा हुआ है ऐप लॉक। इसको ओपन करना है। जैसे ओपन कीजिएगा तो सीधा आप इस पेज पे आ जाइएगा लॉक को वेरीफाई करके। अब यहाँ से आप अपने instagram par lock लगा सकते हो। तो फ्रेंड इसी तरीका से आप अपने instagram एप्लीकेशन में लॉक लगा सकते हो। तो फ्रेंड मैं उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो में आपको पता चल गया होगा किस तरीका से अपने instagram एप्लीकेशन में लॉक लगाया जाता है। तो फ्रेंड अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो फ्रेंड नेक्स्ट किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना है। तो फ्रेंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय। जहां भी हैं खुश रहिए, अच्छे से रहिए।